हेलो भाई लोग, क्या हाल है आप सबके। भाई लोग, आपको हमारा इनिशिएटिव तो पता ही है, जो हमने इनिशिएटिव ले रखा है गरीब स्टूडेंट्स जो बुक्स अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए फ्री बुक्स वाला हमने एक ग्रुप बना रखा है, जिसमें जिस भी भाई बंधुओं के पास अपनी पुरानी बुकें रखी हुई है, पुराना एडिशन रखा हुआ है, SSC से रिलेटेड जितनी भी बुक्स है वो उनको ऑफर कर सकता है डोनेशन के लिए, और जिसको भी रिक्वायरमेंट होगी वो भाई उसको पर्सनल मैसेज कर देगा। तो ये हमने एक इनिशिएटिव चलाया हुआ है और इसको आप लोग है ना जितना हो सके उतना शेयर करो, ताकि जितने हो सके उतने बच्चों की हेल्प हो सके। ठीक है भाई लोग, और ज़्यादा डिटेल के लिए पिछली मैंने वीडियो बना रखी है उसको देख लेना। और Telegram group है free books for SSC, free books FOR for SSC, इस नाम से Telegram group है, आप सर्च कर लेना और लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो इस वीडियो में हम बात करते हैं भाई लोग आज ASO की जो प्रोफाइल जो CSS में होती है। देखो और सारी चीज़ का तो मैं <laughs> क्या बताऊं, पर इसको मेरे को बिल्कुल डिटेल में, क्योंकि मेरी जानकारी में ही एक भैया है जिसकी 6 साल की सर्विस हो चुकी है ASO CSS में, ठीक है। तो उन्होंने मेरे को है ना सारी चीज़ें खोल खोल के बता दी है, मतलब जो चीज़ जो कोई भी नहीं बताता ना वो भी, और बहुत जो मिथ चल रहा है ना ASO CSS का, वो मिथ आज ब्रस्ट हो जाएगा। तो वीडियो को देखना भाई और इसमें आपको सारी सच्चाई पता लग जाएगी। देखो सबसे पहला हम पॉइंट क्या कंसीडर करते हैं ASO लेते हुए, जो भी बच्चे ASSO को first preference second third preference रखते हैं, वो रखते हैं कि भाई दिल्ली हमारी पोस्टिंग रहेगी, और सेकंड पॉइंट रखते हैं कि भाई इसमें ज़्यादा वर्कलोड नहीं, अपने टाइम टू टाइम ड्यूटी, अपना आना और जाना, बस मस्त हिसाब, अपना मस्त चैन से ज़िंदगी कटेगी। देखो अब इसमें पहला पॉइंट आपका ठीक है, दिल्ली आपकी पोस्टिंग रहेगी, लेकिन जो सेकंड पॉइंट है ना कि मस्त ज़िंदगी कटेगी, ये भाई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ASO CSS में ना बहुत ही हेक्टिक वर्कलोड भी है। ये किसी ने बताया नहीं होगा आज तक, जो कुछ हमारे यूट्यूबर भाई लग रहे हैं ASSO, उन्होंने भी शायद आपको नहीं बताया होगा कभी, क्योंकि शायद उन्होंने एक्सपीरियंस नहीं किया होगा अभी तक। लेकिन एक बार तो ऐसा एक्सपीरियंस करना पड़ता है कुछ सालों के लिए जिसमें बहुत ही हेक्टिक आपकी लाइफ हो जाती है। इसमें आप सोचोगे कि मैंने क्यों लिया ये, क्यों ही लिया मैंने ये जॉब प्रोफाइल। जो उस भैया ने बताया ना भाई, मैं वो बता देता हूँ आपको। भाई भैया ने बोला कि भाई मैं ना रात को 9-9 बजे छूटता हूँ, 8-8 बजे, 8:30 8 बजे, और 11-11 12-12 घंटे काम करता हूँ रेगुलर। ऐसी मेरे को पोजीशन मिली हुई है। अब ऐसा क्यों है? कई लोग कहते हैं कि बहुत ही चिल लाइफ है इसमें, बहुत ही अच्छा इसमें वर्क एनवायरनमेंट है, लेकिन उस भाई ने जैसा बताया है ना, तो भाई उसकी वैसा का वैसा मैं आपको बता देता हूँ। भैया ने बताया कि भाई देखो, आप CSS में ASO join करते हो, ठीक है, तो उसकी जो वर्क प्रोफाइल है ना, उसको यूँ लगा लो एक पैर जो है जॉइंट सेक्रेटरी के ऑफिस में होता है, एक होता है आपके कैबिन में। पूरे दिन में इतने चक्कर काटने पड़ते, इतना काम होता है और इतना सुनना पड़ता है, और इतना मतलब यूँ नहीं है कि काम नहीं करोगे तो कुछ नहीं, काम आपको करना ही पड़ेगा और सुनना पड़ेगा वो अलग, नहीं करोगे तो बहुत सुनना पड़ता है बहुत। और हर दिन कुछ नया काम आता है। ये मतलब आज आपने कोई चीज़ बनानी सीख ली, अगली बार जो आपकी जो नेक्स्ट डे कोई फाइल आएगी ना, वो आपकी ऐसी आएगी जो आपको एक्सपीरियंस नहीं हुई कभी, वो आपको फिर उसके लिए और रिसर्च करनी पड़ेगी कि भाई कैसे करना है, ये काम होना कैसे, ये काम होना कैसे। ये बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है। देखो एक ही काम रोज़ करना पड़े ना तो उसमें दिक्कत नहीं भाई, वो तो 4-5 दिन में अपना मस्त दिमाग में फिट हो जाता है, उसको लपेटते रहो पूरी उम्र, क्या दिक्कत है। लेकिन जब हर दिन कोई नया काम आपको करना पड़े ना, तो उसके लिए पहले आपको सीखना पड़ेगा, उसमें लगती है बहुत मेहनत, बहुत दिमाग, मतलब दिमाग की ऐसी तैसी हो जाती है, बिल्कुल खोपड़ा उबल जाता है। तो ये चीज़ उन्होंने बताई। और भाई ऐसा फिर सब यू क्यों बोलते हैं, ज़्यादातर यू क्यों बोलते हैं भाई चिल लाइफ है, ये है वो है। देखो भाई मैं आपको बताता हूँ सीधी सी बात, हर डिपार्टमेंट में ना कुछ सीट होती है वर्कलोड वाली, कुछ कैसी होती है, कुछ कैसी होती है। पोस्ट प्रोफाइल सेम है जरूरी नहीं वर्क प्रोफाइल भी सबकी सेम हो। अब जब इसमें ASO लगते हैं, अब उसमें भी अंदर भी सीट्स होती है, कौन किस सीट पे बैठा है, ठीक है। तो उसमें 30% ऐसी सीट होती है जिनमें हैवी वर्कलोड होता है, लाइफ आपकी हेल बन जाती है उसमें अगर आप जाते हो तो। और 70% ऐसी होती है जिसमें मॉडरेट काम होता है। तो ये है, अगर 30% में आपका नंबर पड़ जाता है, जो कि कभी ना कभी पड़ेगा, 8 साल 10 साल के लिए कभी ना कभी तो पड़ेगा, 8-10 साल वो रहता है कम से कम, तो उसमें आपकी लाइफ हेल बन जाती है भाई। उसमें इतना काम पेलते हैं, इतना काम पेलते हैं। और उनमें भी सबसे ज़्यादा एक भाई ने बताई थी, वो कोर्ट वाली पोजीशन होती है जिसमें आपको कोर्ट केसेस हैंडल करने पड़ते हैं। तो उसका तो भाई वर्कलोड का जवाब ही नहीं है, वो तो खेल ख़त्म कहानी है, वो तो बहुत ही ख़तरनाक। कोर्ट में तो आपको पता है वैसे ही कितना वर्कलोड होता है, और वो कोर्ट के केसेस उसको संभालना ASO। और एक दूसरी सबसे बड़ी बात होती है, ASO के नीचे कोई बंदे नहीं होते। ASO सबसे लोवेस्ट पोजीशन है डिपार्टमेंट में, उससे नीचे डाटा एंट्री ऑपरेटर्स वगैरह ये होते हैं जो बाहर के हायर करे हुए होते हैं, जो मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर हायर करे होते हैं वो होते हैं। तो सारा जिम्मा घूम फिर के ASO पे ही आ जाता है। अब लाइफ हेक्टिक कब बन जाती है, चलो वर्कलोड है, काम है, हेक्टिक तब भी बन जाती है जब इसमें कोई वो ही नहीं है। इतना आप काम कर रहे हो, फिर बाहर जाके आप दिखाते हो कोई पुलिस वाला भी नहीं छोड़ता, मतलब कोई एक्स्ट्रा बेनिफिट्स नहीं है जैसे और जॉब्स में है, excise inspector, income tax inspector, Delhi police SI, मतलब जो कुछ पावर वाली फील नहीं आएगी आपको। आपको ऐसा लगेगा कि मैं सरकार में सरकारी प्राइवेट नौकरी कर रहा हूँ, आपका ऐसा फील होगा। बिल्कुल उस भैया ने ऐसे ही बताया कि मैं सरकारी प्राइवेट नौकरी कर रहा हूँ, सरकार की प्राइवेट नौकरी है भाई ये। ऐसा अब आप लगा लो कैसा एनवायरनमेंट है इसका। तो भाई जो बंदा ये सोच कर रहा है कि मैं यूपीएससी की तैयारी करूँगा, भाई थोड़ा अपना डिसीजन पे गौर करना कि यूपीएससी की तैयारी इसके साथ हो भी पाएगी या नहीं भी हो पाएगी, ठीक है। और बाकी जो 30% सीट तो इसमें कुछ है जो हैवी वर्कलोड है, 70% भी ऐसी नहीं कि हलवा है, उसमें ये कि हाँ मॉडरेट है। तो भाई वो अपना देख लेना, कर पाओगे नहीं कर पाओगे। मैंने तो इसका जो मिथ था ना, ये मिथ मैंने आज ब्रस्ट किया आप लोगों के सामने। और जिन जिन को ये सच्चाई पता थी वो कमेंट करना भाई, और जिन जिन को सच्चाई नहीं पता ना भाई तो सच्चाई मान लो, नहीं तो अपने जाके पता कर लेना, कोई काम कर रहा हो उससे पता कर लेना भाई, ठीक है। हो सकता है उसने भाई अब तक एक्सपीरियंस नहीं करा हो तो वो पॉजिटिव व्यू they, but उस भाई को हमारे को 6 साल हो गए हैं। शुरू के 2 साल तो अच्छा था एक्सपीरियंस, लेकिन उसके बाद जब वो 30% वाली सीट में कैटेगरी में आ गया ना, उसके बाद तो 4 साल से लाइफ हेल बनी हुई है। इसी वजह से उस भाई ने CPO ये नाम है CGL 2022 का मेंस भी दिया था। ये आप सोच लो, वो भी किस पोस्ट के लिए, DA के पोस्ट के लिए, जो इससे लो ग्रेड की पोस्ट है, ताकि होम स्टेट मिल जाए। होम स्टेट भाई का वो हरियाणा था, ठीक है। तो और भी कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी तो आप लोगों को शेयर करूँगा। आज के लिए भाई इतना ही। जय हिंद, जय भारत। और इनिशिएटिव को भाई शेयर करना ज़रूर, बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, ठीक है। आप लोगों का ही जो है, जिसको बुक रिक्वायरमेंट होगी उन्हीं का ही भला होगा भाई, और कुछ डोनेशन आप कर पाओगे लाइफ में, कुछ अच्छा भी तो करना चाहिए कभी, ठीक है भाई। Okay bye.